नमस्कार मेरा नाम है मुहम्मद वैस और आप देख रहे हैं NPO News लुहकार्ट ब्लॉक के नेपाल सीमा से लगे दूरस्त चमदेवल GGIC की चात्राओं ने विद्ध्याले में शिक्षिकाओं की कमी दूर करने कलास्रूम के निर्माड और विध्याले भवन की मरम्मत किπει है चात्राओंने कहा ने कहा हैकि теперь सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे देती हैं दूसरी और सीवान चेत्र की चात्राओं को पढ़ाने के लिए शिक्षिकाओ तक नहीं नहीं है और विद्याले भवन की छट जर जर हो चुकी है बारिशोंने पर छट बुरी तरह से टबकती है वहीं क्लासरूम की कमी की शल्दे उन्हें बाहर बैट कर पढ़ाई करने पढ़ती है चात्राओं ने परदेश के शिक्षा मंतरी धन सिंग रावत और शिक्षा विभाग से जल्द से जल्द शिक्षिकाओं की कमी दूर करने क्लासरूम के निर्माड और विद्याले भवन की मरम्मत करने की मांग की है वहीं विद्यालय के PTA अध्यक श्रिमादवानंद कारोनी ने कहा कि विद्यालय के हाल काफी बुरे हैं विद्यालय में ना तो प्रधानाचार्य है ना ही पूरी शिक्षिकाए हैं चात्राओं को पढ़ने के लिए मौजूद हैं चात्र शिक्षिकाओं के भरों से इतना बड़ा स्रीमांद शेत्र कर विद्यालय चल रहा है जहां दूर दूर से छेत्रों से चात्राय बढ़ने आती हैं यहां क्लेरिकल और चतुर शेड़ी का स्टाफ तक नहीं है वहीं गड चात्राय है हमारे स्कुल में हमारे स्कूल में विज्ञान और गड़िक की चचना हो ने के कारण हमें बहुत दिखतों का सामना करना पड़ रहे हैं इसमें तो हमारे सब्सक्राइब करने की पर्दादों की साभित नहीं हो रहा है इसलिए मैं यह कहना चाहतू कि हमारे स्कुल में विद्ध्यानोर जड़ी की छाता ना होने की कारण बहुत ही प्रब्लम हो रही है और हमारी पढ़ान चाहिए हैं वह हमें बड़ी मुस्मित से पढ़ा रही है अधरी यह मेरा नाम जी है लुड़ी कार्ण पर्ति यह मैं आहिए मिद्ध्या पारण में बहूत दिख्राइब कि हमें बारे बारे वारिश मोसम बहुत भार्ट में भी वी ब्राम दे में बहुत अतियाश्क्ता है बहुत बड़ी अतियावश्यक्ता है हम तरकार जो है कि बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ का नारा दे रही है उसमें भी हमें बहुत दिक्षत हो रही है और मैंने देखा कि हाँ सुख्षिकों की बहुत कमी है इतने बड़े इंटर कॉलेज में मात्र छे सुख्षिकों के द्वारा ही यहां पठन पठन कराया जा रहा है और इनके भरोसे यहां विध्याले चल रहा है जबकि इसमें नो प्रवक्ता हैं ल्टीके हैं और प्रधनाचारी हैं कोई भी जो है अभी हमें पुलब्द नहीं हैं जिससे हमारे वालिकाओं को पठन पठन में वह दिखत हो सिमान चेत्र होने के नाति जो है सरकार एक तरफ से कह दिया बेटी पढ़ाऊ बेटी बचाओ और दूसरी तरफ इन बेटिवं के लिए एक बापू है और नहीं एक चतृत कर्मी है और नहीं जो है यहाँ पर प्रधनाचारिया है और जिस चिज़ बच्छों को बहुत काफ तो इस विद्ध्यालाई में जो है शिक्षिकों का की कमी दूर की जाए अन्यता जो है हमें सरकार के खिलाप शिक्षा विवाग के खिलाप आंदुलन छेड़ने को हम मजबूर होंगे तनिवाग